हरे कृष्णा। आज मैं आपके लिए ऐसे मीठे की रेसिपी लेकर आई हूँ जो शायद इससे पहले आपने नहीं खाया होगा और इसे हम बनाएंगे बिना गैस जलाए, यानी कि मिनटों में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसकी तासीर बहुत ठंडी है, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये Gond katira लिया है। ये Gond katira की तासीर बहुत ठंडी होती है और इसे पानी में भिगो कर यूज़ करते हैं। एक गोंद होती है जो कि तासीर में गर्म होती है और उसे हम फ्राई करके यूज़ करते हैं, जिसे सर्दियों में खाते हैं। तो बस आपको यहाँ पर Gond katira लेना है। इसका एक चम्मच ही काफ़ी है क्योंकि ये फूल कर बहुत ज़्यादा हो जाता है। हम इसे इस बोल में डाल देंगे और इसमें हम डाल देंगे डेढ़ कप पानी। यहाँ पर मैंने सादा पानी यूज़ किया है और इसे हम भिगो करके ढक करके रख देंगे फ्रिज में, या फिर आप चाहें तो रूम टेम्परेचर पर भी रख सकते हैं। तकरीबन चार से पाँच घंटे लगेंगे, ये अच्छे से फूल जाएगा। और ये देखिए पाँच घंटे बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए Gond katira कितना ज़्यादा फूल गया है और ये जो कलर है इसका बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रहता है और इसका अपना कोई टेस्ट नहीं होता। आप इसे किसी भी चीज़ में डालेंगे, चाहे आप नमकीन में डालें या मीठे में डालें, ये उसी का ही फ्लेवर एब्जॉर्ब कर लेता है। और ये देखिए बिल्कुल बहुत ही बढ़िया है ये और बहुत ही हेल्दी होता है। स्पेशली लेडीज़ के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। यहाँ पर ये Gond katira तैयार हो गया है और अब मैंने इसी तरीके से एक चम्मच ये तुकमरिया या तुकमलंगा के बीज जिसे कहते हैं या तुलसी के बीज भी कहते हैं, इसे मैंने एक कप पानी में एक छोटा चम्मच भिगो दिया था और ये देखिए काफ़ी फूल गए हैं। ये आधे घंटे में ही बहुत बढ़िया से फूल जाते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पर चिया सीड्स भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर दो पके हुए आम ले लिए हैं, एक बड़े साइज़ का है और एक छोटे साइज़ का है। आप चाहें तो दोनों मीडियम साइज़ के भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें से एक आम को छोटे पीसेस में काट लेंगे और बाकी के आम को हम बिल्कुल रफली काट लेंगे जिसकी हमें प्यूरी बनानी है। ये देखिए यहाँ पर मैंने आम को इस तरीके से एक रफली काट लिया है और एक को छोटे डाइसेस में काट लिया है। अब जो हमने रफली आम काटा है उसे हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसके साथ ही इसमें एक चौथाई कप दूध डाल देंगे। यहाँ पर आप दूध कोई सा भी ले सकते हैं जो भी आपके घर में रेगुलर आता है। मैंने ये उबला हुआ दूध लिया है और ये देखिए इस तरीके की मिश्री मैंने ली है। इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है। अगर आपके पास मिश्री नहीं है तो आप चाहें तो यहाँ पर देसी खांड ले सकते हैं या फिर गुड़ का पाउडर या फिर नॉर्मल powder sugar भी ले सकते हैं। ये मैंने मिश्री को ग्राइंड कर लिया है और एक चौथाई कप मिश्री का पाउडर मैं इसमें डाल दूंगी और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमने इसकी एकदम फाइन प्यूरी बना ली है। और अब एक मिक्सिंग बोल ले लेंगे। सबसे पहले हम इसमें ये Gond katira डाल देंगे जो फूल चुका है अच्छे से, और साथ ही इसमें तुकमलंगा यानी कि हम तुलसी के बीज भी डाल देंगे और साथ ही इसमें ये आम और दूध की प्यूरी भी डाल देंगे। और अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल देंगे। यहाँ पर मैं इसमें एक बड़ा चम्मच बादाम की कतरन डाल रही हूँ, एक बड़ा चम्मच ही इसमें काजू के टुकड़े डालेंगे और आधा बड़ा चम्मच इसमें कटा हुआ पिस्ता डाल देंगे। ड्राई फ्रूट इसमें आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं या फिर अपनी पसंद का कोई और फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं।
अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसमें हम ये कटे हुए आम डाल देंगे। आम मैं यहाँ पर थोड़े ही डाल रही हूँ क्योंकि बाकी के हम बाद में गार्निश में यूज़ करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे मैंने इसे सिर्फ आम के साथ बनाया है, आप चाहें तो इसमें और फ्रूट भी डाल सकते हैं, जैसे सेब, अनार, केला या फिर अंगूर भी डाल सकते हैं। ये बिल्कुल आपकी चॉइस है। और अब हम इसे गार्निश कर देंगे बस थोड़े से कटे हुए आम के साथ, साथ ही थोड़े से कटा हुआ बादाम की फ्लेक्स डाल रही हूँ और कटे हुए पिस्ता से। और लीजिए, हमारा बहुत ही सिंपल सा आम और गोंद कतीरे से बना हुआ मीठा बन करके तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो है ही, साथ ही हेल्दी भी बहुत है। आप इसे सुबह नाश्ते में खा सकते हैं या फिर डिनर को स्किप करके इसे खा सकते हैं। ये आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाने वाला है। और अगर आप tragacanth gum यानी कि गोंद कतीरा के बेनिफिट देखना चाहते हैं तो आप गूगल जी पर सर्च करके देखेंगे, तब आप जान पाएंगे कि हमारी बॉडी को कितने सारे फ़ायदे देते हैं। ये हमारी मैंगो पुडिंग बनकर के तैयार है। आप चाहें तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर इसे इसे थोड़ा सा पतला भी कर सकते हैं दूध डाल करके। मुझे ये ऐसे ही पसंद है तो मैं इसे ऐसे ही बनाती हूँ। और अब इसी को ही हम दूसरी फॉर्म यानी कि इसका मैंगो शेक भी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो ग्लासेस ले लिए हैं और अब हम इसमें दो कड़छी भर करके ये मिक्सचर डाल देंगे और इसके ऊपर हम बाकी दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लीजिए, हमारा बहुत ही Tasty Healthy Milkshake बनके तैयार है। एकदम नए तरीके का यूनिक है, टेस्ट बहुत शानदार है। तो फ्रेंड्स, मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.